लोग ऐसे अनुभव की बात करते हैं जो हमारी इंद्रियों से परे है और ऐसे अनुभवों को पाने का मोह होता है। लेकिन जो लोग हमारी इंद्रियों के परे के अनुभव ले चुके हैं वो लोग भी पहले जैसे साधारण ही दिखाई देते हैं। तो क्या आप बता सकते हैं कि ये अनुभव कैसे होते हैं और क्या ये अनुभव एनलाइटनमेंट का, आलोक का हिस्सा है, या फिर ये अनुभव एनलाइटन होने के लिए, सिद्ध होने के लिए सहायक है, दिव्य होने की सीढ़ी है? और एनलाइटनमेंट क्या है, दिव्य होना क्या है? आप लोगों को ऐसे सवाल पसंद है, है ना? बड़ा अजीब है, हम हमेशा एनलाइटन होने की, सिद्ध होने की, दिव्य होने की बात करते हैं। उसके बारे में कौन क्या-क्या लिख कर गया है, दूसरे गुरु उस पर क्या कहते हैं और मैं उस पर क्या कहता हूँ। हमें इसी में रुचि है। हम कभी नहीं कहते कि ये जीवन मेरा है, मुझे तकलीफ हुई है, मुझे खुद इस तनाव से, इस दबाव से, इस दुख से, तकलीफ से छुटकारा पाना है, मुझे आज़ाद होना है। लेकिन हम ऐसा कभी नहीं सोचते। हर बार मुझे यही सवाल पूछे गए हैं। कोई भी मूर्ख तुमसे कुछ कह जाता है और तुम लोग उसकी बातों को मूर्ख जैसे मान जाते हो। ये कितनी बड़ी मूर्खता है। सर, इस दुनिया को ज़रा देखो, यहाँ क्या हो रहा है, लोग कैसे जी रहे हैं, भ्रष्टाचार, हिंसा, अन्याय। क्या मैं इसके बारे में कुछ करना चाहता हूँ? क्या आप इसके बारे में कुछ नहीं करना चाहते? आप नहीं सोचते कि इन समस्याओं को सुलझाने के लिए, इनसे आज़ाद होने के लिए मैं करूँ तो क्या करूँ? ऐसे सवाल आप कभी नहीं पूछते, है ना? लेकिन क्यों? क्यों हम हमारे जीवन के मूलभूत सवाल नहीं पूछते? हम कभी नहीं पूछते कि मैं प्रेम क्या है नहीं जानता।
मैंने प्रेम के बारे में सुना है, पढ़ा है। मेरे माँ से मैं कहता हूँ, मेरी पत्नी से मैं कहता हूँ कि उनसे मैं प्यार करता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे मन में प्रेम को लेकर शंका है। मुझे पता है मेरे लगाव, मेरी इच्छाएं, सेक्स इत्यादि, जिसमें वो बात नहीं है, वो सुंदरता, वो ताजगी नहीं है, दीवानगी नहीं है। क्यों हम ऐसे सवाल नहीं पूछते? हम्म? क्या हम खुद को पर्दे में ही रखना चाहते हैं? हम खुद की सच्चाई से डरते हैं। हम खुद को उजागर करने से, अनकवर करने से डरते हैं। क्यों मैं खुद के बारे में मूलभूत सवाल भी नहीं पूछता? क्या हम खुद की सच्चाई को बर्दाश्त नहीं कर पाते? क्या आपने खुद के जीवन की मनुष्यत देखी है? इसकी कुरूपता देखी है? जब हमें दिखाई पड़ता है कि वास्तव में हम क्या है, तो फिर हम भगोड़े जैसे दूसरों के पास भागते हैं कि मुझे बचा लो। हम दूसरों के चरणों में गिर जाते हैं, भीख मंगे जैसे दूसरों से मदद मांगते हैं। आप दूसरों को पूछते हो कि आपको क्या करना चाहिए, तो सच्चाई तो यही है कि हम खुद की वास्तविकता से ही भागते रहे हैं। हम किसी भी कीमत पर खुद की वास्तविकता को देखना ही नहीं चाहते। जो सच में है, वास्तव में है, उसे हम देखना ही नहीं चाहते, चाहे कुछ भी हो जाए। और इसीलिए आप इतने तर्कहीन बन गए हैं। और यही कारण है कि हमारा इन लोगों द्वारा शोषण हुआ है। ये बहुत शोकपूर्ण घटना है। हम समझदार लोगों ने इसे खेल बना के रख दिया है। कम से कम हम खुद को समझदार समझते हैं।
हम खुद की जड़, खुद की असलियत पर आना ही नहीं चाहते। हमें ज़बरदस्ती वहाँ लाना पड़ता है दूसरों द्वारा। खुद का सामना करने के लिए दूसरे हमें मजबूर करते हैं और हम किसी भी कीमत पर इससे खुद से दूर भागते हैं, है ना? अब सवाल पूछा ही गया है तो मुझे जवाब भी देना ही चाहिए। क्या आप मुझे बर्दाश्त कर सकते हैं? लोग ऐसे अनुभव की बात करते हैं जो इंद्रियों से परे है और ऐसे अनुभवों को पाने का मोह होता है। लेकिन जो लोग हमारी इंद्रियों के परे के अनुभव ले चुके हैं, वो लोग भी पहले जैसे ही साधारण, पहले जैसे ही सामान्य दिखाई पड़ते हैं। तो क्या आप बता सकते हैं कि ये अनुभव कैसे होते हैं और क्या ये अनुभव एनलाइटनमेंट का आलोक का ही हिस्सा है, या फिर ये अनुभव एनलाइटन होने के लिए, सिद्ध होने के लिए, दिव्य होने के लिए एक सीढ़ी है? और एनलाइटनमेंट क्या है? देखिए सर, हमारा जीवन, हमारा रोज़ का जीवन एक बहुत बड़ा अनुभव है। मज़ा, खुशी, दुख, पीड़ा, लगाव, मिलना, बिछड़ना, गरीबी, अमीरी, हद से ज़्यादा आबादी, ऊर्जा की कमी, भीतरी ऊर्जा और बाहरी ऊर्जा, प्रदूषण, भीतरी प्रदूषण और बाहरी प्रदूषण। अनुभव के मामले में ये संसार बहुत ही जटिल है और हम इसी के साथ जन्म लेते हैं। हम इसका सामना नहीं करते, हम खुद इसकी जिम्मेदारी नहीं लेते। हम खुद को इन सब से अलग एक व्यक्ति कर लेते हैं, लेकिन ये हमारा खुद का बनाया अलग व्यक्तित्व बस हमारा भ्रम होता है, क्योंकि हम तो वही है। बाहर का और भीतर का प्रदूषण, क्योंकि हम में से हर एक ने मिलकर इसे बनाया है, निर्मित किया है। क्या आप इसे समझ रहे हैं?
कैसे हम द्वंद्व में हैं। हम खुद से ही भाग रहे हैं। हमने खुद ही वो बनाया है और वही हम हैं, और उसका सामना ना हो इस कारण हमने एक भ्रामक व्यक्तित्व, जिसे मैं कहते हैं, बनाया है, जो बस एक विचार है। ये सारा खेल विचारों का ही है। विचार ही इच्छा है, लगाव है, स्वार्थ है। हम इसकी गहराई में पहले जा चुके हैं। हमने खुद ही ये बवंडर बनाया है और इसी से परेशान होकर, इसे तुच्छ समझकर हम किसी दूसरे के पास इससे भी बड़ा अनुभव पाने के लिए जाते हैं और उन्हें पैसे देते हैं। और आपको अनुभव भी होगा, ज़रूर होगा, क्योंकि जब आप में कुछ पाने की चाह है, इच्छा है, तो वो आपको मिलता ही है, चाहे वो तर्कसंगत हो या ना हो, चाहे वो उन्मादी हो, चाहे विक्षिप्त हो, जैसा भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो पहले हमें हमारे जीवन की प्रकृति को समझना होगा। हमारा रोज़ का जीवन, रोज़ का दुख, तनाव, उदासी, तन्हाई इत्यादि, इन्हें देखकर, समझकर हमेशा के लिए ख़त्म करने की बजाय हमें और कुछ बड़ा अनुभव चाहिए जो इंद्रियों से भी परे हो, जबकि हमें इंद्रियों की भी, उनके काम की भी पूरी समझ नहीं है। हमने कभी समझने की कोशिश नहीं की। ऐसे लोग हैं जो आपको ऐसे अनुभव करा के देंगे, लेकिन ये प्रवंचना है। अगर हम खुद की जांच पड़ताल करें, बारीकी से खुद की सफाई करें, इंद्रियों की प्रतिक्रिया की प्रकृति को समझे कि कैसे हमारी इंद्रियां हम पर हावी हो जाती है, कैसी वो मस्तिष्क को कंडीशन संस्कारबद्ध करती है। बराबर? हमें नहीं पता कि हमारी कंडीशनिंग हुई है और उसी कंडीशनिंग से हम बड़े अनुभव की चाहत कर रहे हैं। और जो लोग आपको और ज़्यादा देने का दावा कर रहे हैं, वो भी आपको उनकी कंडीशनिंग से दे रहे हैं, भले ही वो कहते हैं कि उनकी कंडीशनिंग नहीं हुई है।
तो अगर आपने आपके कंडीशनिंग को, संस्कारबद्धता को गहराई से जानकर इसे साफ कर दिया, इच्छा की प्रकृति को समझ लिया, विचार की प्रकृति को समझ लिया जो हमारे रोज के जीवन में घटता है, तो पूरा साफ होने के बाद हम नींव रख सकते हैं और अनुभव के पार जा सकते हैं। अनुभव की मांग जो मस्तिष्क करता है वो मस्तिष्क इंद्रियों के द्वारा संस्कारित है, कंडीशन्ड है। और एक ऐसा मस्तिष्क भी है जो कोई भी कीमत पर अनुभव से संचालित नहीं होता।